नमस्कार दोस्तों, आज हम यहाँ पर गुरु के गोचर के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि 6 अप्रैल से गुरु अपनी नीच राशि से निकलकर कुंभ राशि में आ जाएंगे और खुलकर अपने शुभ प्रभाव देने लगेंगे, जिस कारण से गुरु से संबंधित कार्यों जैसे धन, ज्ञान, विवाह व संतान आदि पर बहुत फर्क पड़ेगा और हमें गुरु के शुभ रिजल्ट मिलने आरंभ हो जाएंगे और गुरु से संबंधित दोनों भावों के सभी जातकों को शुभ फलों की प्राप्ति भी होगी। तो आइए सभी जातकों पर गुरु से संबंधित भावों के प्रभावों के बारे में जानते हैं। आज हम यहाँ पर तुला लग्न के जातकों के बारे में बात करेंगे। तुला लग्न की कुंडली में गुरु तीसरे व छठे भाव के स्वामी हैं और स्वयं संतान भाव में स्थित होंगे। इस समय में आपके अंदर साहस व पराक्रम की कोई कमी नहीं रहेगी। आप इस समय में कई तरह के अहम फैसले भी ले सकते हैं। आपके भाई बहनों का भी आपको इस समय में पूरा सपोर्ट मिलेगा। आप कुछ लिखने के काम जैसे कलात्मक कार्य कर सकेंगे, कुछ मॉडर्न आर्ट जैसे कुछ कार्य भी कर सकते हैं। आपकी संतान से भी आपको खुशखबरी मिल सकती है। आप किसी कंपटीशन में जीत हासिल कर सकते हैं। आपके किसी पुराने रोग के ठीक होने की भी संभावना है। आपकी इस समय में कर्ज मुक्ति भी हो सकती है। गुरु पंचम भाव में रहकर आपकी रुकी हुई शिक्षा फिर से शुरू करवा सकते हैं, या आपकी शिक्षा में यदि कोई परेशानी आ रही थी तो वह भी दूर हो जाएगी। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। संतान से संबंधित परेशानियां भी खत्म होंगी। आपके यदि पहले से संतान है तो उससे अच्छी खबरें मिलेंगी। भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। स्टूडेंट्स के उच्च शिक्षा के रास्ते खुलेंगे। पिता का आपको पूरा सहयोग प्राप्त होगा। उम्र में बड़े लोगों को लंबी यात्राएं करने का अवसर प्राप्त होगा। व्यापार में लाभ के भी कई अवसर मिलेंगे। घाटा होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे। बिजनेस बढ़ाने के भी कई मौके आपको मिलेंगे। पिता के भाइयों व भाई बहनों का भी आपको सहयोग प्राप्त होगा। गुरु की दृष्टि लग्न पर होगी, जिससे आपका व्यक्तित्व बहुत ही साफ सुथरा रहेगा। आपका स्वास्थ्य भी इस समय में अच्छा रहेगा। आप सारे कार्य फुल कॉन्फिडेंस के साथ करेंगे। कुल मिलाकर कुंभ राशि में गोचर तुला लगन वालों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों, आपको यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक कर लें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।